देखते हैं अगला सवाल।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरी 2014 में शादी हुई है, ठीक है। तो मैं Shadi Ke Dusre Din कमरे में सोया था और ऐसे रोना, अचानक रोना आया, घबराहट होने लगी अचानक दूसरे दिन। जब से तबीयत सही नहीं रहता है, सीने में दर्द और पीछे पीठ में दर्द और उलझन रहता है। और ऐसे ख्वाब में देखा दो तीन टाइम कि मतलब मेरे पैर के नीचे ऐसे कील में कुछ जादू करके रखा हुआ, ऐसे इस ख्वाब में हमारे पैर में जादू। उसके बाद में एक आदमी मेरे पीछे लगा रहता है, मेरे गांव का ही, शक्ल मैं पहचानता हूँ। वो मुझे मारने की कोशिश कर रहा है लेकिन वो मार नहीं सकता है। मैं उसको मार, मेरे नीचे आ जाता है, मैं उसको मारना चाहता हूँ लेकिन फिर मैं छोड़ देता हूँ। क्या मसला है इसका बताएं आप।
ये हमारे एक भाई साहब हैं, कहते हैं कि 2014 में शादी हुई थी। Shadi Ke Dusre Din से इनको कुछ परेशानी शुरू हुई, ये ख्वाब देखना शुरू किए, इनके पैर के नीचे कोई जादू कर रहा है, इनको अजीब व गरीब चीज़ें ख्वाब में नज़र आती हैं। ये पूछना चाहते हैं कि क्या मामला है। तो जहाँ तक मैं समझता हूँ वो अल्लाह हकीकत तो अल्लाह ताला को मालूम है, लेकिन जो चीज़ मेरे लिए वाज़ेह हो रही है वो ये कि ये सब बेकार में आपका वहम है और कुछ नहीं। इस तरह के ख्वाब और इस तरह की परेशानियाँ हर शख्स के सामने होती है, यानी हर शख्स को शैतान इस तरह के वसवसों का शिकार बनाता है। और अफसोस की बात है कि हमारे समाज में जो आजकल राकी लोगों ने अपनी दुकानें खोल रखी हैं, उन लोगों ने लोगों के अकीदे को इतना करप्ट किया, इतना बर्बाद किया है जिसका कोई अंदाज़ा नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन लोगों को हिदायत दे कि क्या हाल बना के रखा है इन लोगों ने। ख़ास तौर से जमात अहले हदीस जिसके मानने वालों के अकीदे मजबूत चट्टान की तरह होते थे, उनको मुतज़लज़ल करके रख दिया है। एक बंदा एक ख्वाब देख लेता है और जादू जादू चिल्लाना शुरू कर देता है। तो आपके लिए मेरा मशवरा है कि ये सारी चीज़ें बेकार की चीज़ें हैं, ये सब जहन से निकाल दीजिए। और ये जादू वगैरह कोई छोटा मोटा काम नहीं है जादू कर देना। बताइए, जो आदमी किसी लायक नहीं है, बदन पे कपड़े तक नहीं है, वो अपने पेट के लिए, अपने बाल बच्चों को पालने के लिए ढंग का कारोबार उसके पास नहीं है, उसके ताल्लुक से ये मशहूर कर दिया जाता है कि ये जादू कर देगा। और ये घरों में बीवियों के ताल्लुक से झगड़े होते रहते हैं, नई औरत आती है उसके साथ झगड़ा लगा रहता है, अब उसको जादू से ताबीर कर देना। आप क्या कहना चाहते हैं कि शादी के बाद ये सब आपकी बीवी ने किया है या आपकी बीवी के घर वालों की तरफ से ये सब हुआ है? ये क्या खुराफात है अल्लाह के बंदे, ये, ये क्या तमाशा है। एक आदमी कुरान को मानने वाला और हदीस को मानने वाला इस तरह की वाहियात अकीदे, इस तरह की बेकार सोच उसके जहन में आ कैसे सकती है? जहां तक ख्वाब का मसला है, देखिए सही बुखारी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब की तीन किस्में बताई कि ख्वाब क्यों आते हैं। नंबर एक, हदीसुन नफ्स, यानी हमारे दिल के जो ख्यालात होते हैं वो ख्वाब बन जाते हैं। ये जो आपको दिख रहा है पैर के नीचे ये है फलां, हो सकता है कोई आपके सामने गुफ्तगू कर रहा हो दिन में, कोई आपको बोल रहा हो कि तुम्हारी बीवी ऐसी है, जादू कर रही होगी, ये होगा, तो जब लोग चार आदमी आपके सामने बात करेंगे तो वो चीज़ें क्या है, ख्वाब बन जाती हैं। तो इसमें किसी का कोई शैतान वैतान का दखल नहीं होता, बल्कि आदमी का खुद का दखल होता है कि खुद दिन भर इस तरह की चीज़ें सोचेगा, लोगों के सामने बैठेगा, बात करेगा, तो वो चीज़ें ख्वाब में आ जाती हैं। आदमी जिस तरह से भी सोचेगा, किसी भी मामले में अगर वो सोचना शुरू कर दे, वो सोच उसका ख्वाब बन जाएगी। आप अंदाज़ा करके देख लें, अभी कोई शख्स दिन भर यही सोचना शुरू कर दे सैयारों के बारे में, चांद के बारे में, नासा की जो वीडियोज़ हैं वो देखना शुरू कर दे और सुबह शाम उसी पर लगा रहे, तो ख्वाब में क्या देखेगा कि वो भी चांद पे पहुंच गया। तो ये देखिए, कोई भी चीज़ अगर आदमी सोचने लगेगा तो वो चीज़ें ख्वाब बन जाएगी। ये ख्वाब की पहली किस्म होती है। और दूसरी किस्म क्या है? तखवीफ़ मिन शैतान, शैतान की तरफ से डराना होता है। तो अगर शैतान डरा रहा है तो उसके लिए दुआएं हैं, अज़कार हैं, आयतुल कुर्सी है, ये सब काफ़ी है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। और तीसरी चीज़ है बुशरा मिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से बशारत होती है तो उसमें तो कोई मसला ही नहीं है, यानी अल्लाह ताला को दिखाना चाहता है तो कोई बात ही नहीं है। तो ख्वाब की इन तीन किस्मों पर अगर आप गौर करेंगे तो ख्वाब के ताल्लुक से आपकी सारी उलझनें ख़त्म हो जाएंगी। तो ये सब की कोई हकीकत नहीं है कि कोई मार रहा है ख्वाब में, कोई पीछा कर रहा है, ये सब बेकार की बात है। हर शख्स को इस तरह के ख्वाब आते हैं, हर शख्स को। अब हर शख्स इसके पीछे जादूगरों को तलाशना शुरू कर दे, इसको जादू का नाम दे दे, तो ये बेकार की बात है। तो हम ये समझते हैं कि ये सब जहन से आप निकालिए। और अगर बिल फर्ज सपोज कि कोई जादूगर, कोई फलाना धमाका आपके पीछे लगा भी है तो क्या बिगाड़ लेगा आपका? आपके पास कुरान है, जिक्र अज़कार है, आप पांच वक्त की नमाज पढ़िए, नमाज के बाद जिक्र अज़कार पढ़िए, कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, सुबह शाम के अज़कार पढ़िए, काफ़ी है। अब आपको किस जादूगर से डरना, किस शैतान से डरना, और राखी वगैरह को तो करीब मत आने दीजिए। इन सब मामलात में खुद नमाज पढ़िए, नमाज के बाद जिक्र अज़कार कीजिए, सुबह शाम के अज़कार कीजिए, और मामला कहाँ तक भी पहुँच जाए राखियों को तो दूर भगाइए, उनको अपने करीब मत फटकने दीजिए। याद रहे कि अगर कोई राखी आपके पास आ गया तो आपके अकीदे को तो बर्बाद करेगा ही, आपकी जेब भी खाली कर देगा, वो वो आपको लूट लेगा और आपकी जेब पर डाके डालेगा। इसलिए किसी राखी को तो करीब मत आने दीजिए, खुद इसका इलाज कीजिए। मैं कह रहा हूँ अगर सपोज अगर कोई ऐसा मामला है भी तो कुरान और हदीस में कहीं नहीं बताया गया है कि इस तरह के कोई मामला हो जाएंगे तो अगर कोई राखी आके ठीक करेगा। आप क्यों नहीं ठीक कर सकते भाई? हम लोगों को क्यों नहीं होता भाई? हम लोग इतना बोलते हैं राखियों के खिलाफ, इतना बोलते हैं शैतान के खिलाफ, इतना बोलते हैं जिन्नात के खिलाफ, हमको क्यों नहीं आके कोई चैलेंज करता, हमको क्यों नहीं आके कोई दबोचता है? ये सब ऐसे ही लोगों के साथ क्यों होता है जो डर रहे होते हैं? तो आप ये खौफ निकालिए, शैतान वैतान पता नहीं कहाँ भाग के जाएगा। और आप जितना डरेंगे, जितना खौफ में मुब्तला होंगे, तो शैतान वैसे ही आपको डराएगा, शैतान से ज़्यादा राखी आपको डराएंगे, ठीक है। इसलिए ये सारा जो वहम है अपने जहन से साफ कर दीजिए। और जो मैंने तरीका बताया आपको कि पांच वक्त की नमाज, नमाज के बाद के अज़कार और सुबह शाम के अज़कार और जो दुआएं हैं रोज़मर्रा की, ये पढ़ें, यही काफ़ी है। अगर कोई ठीक ठाक राखी होगा ना तो वो भी यही पढ़ेगा, वो कोई आसमान से वही नाजिल नहीं होती उसके ऊपर, वो भी कुरान की आयतें ही पढ़ेगा, वो भी दुआएं ही पढ़ेगा, और कुछ इससे आगे कुछ नहीं कर सकता, उसके हाथ में कुछ नहीं होता है। ये आप खुद भी कर सकते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, अगर आप अपना दिल मजबूत कर लें, ये शैतान जिन्नात भागे रास्ता नहीं पाएगा, कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे ये लोग। इसलिए आप अपना दिल मजबूत करें, अकीदा मजबूत करें, अपनी सोच को मुस्बत बनाएं और किसी तरह का भी कोई अंदेशा रहता है तो आप ज़िक्र अज़कार की पाबंदी करें, और वैसे भी पाबंदी करनी चाहिए, ऐसा नहीं कि ऐसा कुछ हो तो उन्हीं को ज़िक्र अज़कार करना चाहिए। हर शख्स को अपना ये मामूल बना लेना चाहिए कि पाँच वक्त की नमाज़ पढ़े, नमाज के बाद के अज़कार, सुबह शाम के अज़कार और रोज़मर्रा की दुआएं, ये हर शख्स को करते रहना चाहिए पहले ही से। अगर किसी का ये मामूल बन जाए तो उसे किसी शैतान जिन्नात से डरने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। उम्मीद है कि ये बातें आपके लिए वाज़ेह हो गई होंगी।